नमस्कार दोस्तों सोकते आपका सरकरे ड्रीम यूटूब चैनल में आज की इस वीडियो में मैं आपको स्टाप सेलेक्शन कमिशन के तरब से जो स्टेनो ग्राफर की वेकेंसी आई है उसके बारे मैं आपको कम्प्लेट जानकरी देने वाला हूँ इसमें आपको कुल 1207 पत देखने के लिए मिल जाते है जिसकी ओफिशन नोटिफिकेशन भी अपलोड की गई है और इसकी आउनलाइन आवेदन भी शुरू हो चुके है इसमें योग्यता स्रीपर से 10 भी पांस है और इसकी अपलाई डेट, स्लेबस, एज लिमिट, सेलेक्श वीडियो है दोस्तों यह कोई कॉमेटी वीडियो नहीं है इसके लिए अगर आप इंस्ट्रस्टिड है वीडियो आप तभी देखिए अगर आपने स्टेनोग्राफर वगरा का कोर्स किया है आपको पता है स्टेनोग्राफर क्या होता है तो आप इस वीडियो को देखिए पूरा ताकि आपको सब पता चल जाए कि इसमें आपके लिए क्या-क्या क्रिटिरिया है आपकी एज लिमिट क्या मंगे गई है चलान कितना है वो सारी जानकर आपको इस वीडियो में मिलने वाली है इसलिए आप इस वीडियो करते रहते हैं लेकिन उनको प्रॉपर जनकारी ना होने के कारण उनको पता नहीं चलता है कि वेकेंसी आई थी और वो चली भी जाती है तो आपको प्लीज अपने दोस्तों के साथ शेर करना इस वीडियो को और लाइक सब्सक्राइब जरूर करना ताकि ऐसे ही सरकारी नोकरी से रेलेटेड जो भी वीडियो में आप अपलोड करूँ फ्यूचर में उनकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और आपको कोई भी नोकरी की जो एड़टाइजमेंट है या एड है वो आपसे ना चुटे और आप उसके लिए 100% आउनलाइन आवेदन करें तो आज की इस वीडियो मोस्ट इंपोर्टन है पूरा जरू देखना चलिए वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों जैसे मैं आपको बता रहा था कि स्टाप सेलेक्शन कमिशन की तरफ से जो स्टेनो क्रॉपर की वेकेंस है ये ग्रेड सी और डी की ए रिकूर्मेंट है जिसमें आपको स्टेनो का जो पूरी जानकरी होनी चाहिए आपने कोर्स किया होना चाहिए या आपने वो दिखा होना चाहिए तभी आप इसके लिए उनलाइन आवेदन करना अब कुछ इसकी इंपोर्टन डेट्स बता देता हूँ 20-8-2023 इसके उनलाइन आवेदन शुरू हो रहे है और इसकी अपलाई डेट जो है वो 23-8-2023 इसकी लास्ट डेट है ठीक है इसके जो चलान आप आप उनलाइन आवेदन के लिए जो चलान बर सकते हूँ उसकी वी डेट 23-8-2023 है और इसके आप उनलाइन आवेदन करते हैं अगर आप कुछ गल्ती कर देते हो तो उसके लिए आप करेक्शन कर सकते हो जो की 24-25 तारीक को कर सकते हो 24-25 अगस्ट को आप इसमें करेक्शन क पर सकते हो अब इसका अनलाइन एक्जाम जो है वो कंप्यूटर बेस्ट एक्जाम होगा वो अक्टोबर नॉमबर दोज़र तेईस में होने वाला है और स्किल टेस्ट जो होने वाला है वो आपको फ्यूचर में बता दिया जाएगा अब इसकी चलान की बात करें तो जनरल तीस साल आप इसमें होने चाहिए अगर आप 27 साल से हो तो आप D post के लिए अपलाई कर सकते हो और अगर तीस साल के लिए तो C post के लिए आप इसके लिए आप उनलाइन अप्लाई कर सकते हो SCST के लिए 5 सार रिलेक्शन है OBC के लिए 3 साल का रिलेक्शन इसमें दिया गया है अब पदों की बात करें तो इसमें 1207 पद है जो मैंने आपको पहले ही बताया अब इसकी eligibility criteria जो है SSC Stenograper Examination 2022 है इसमें grade C के 93 post है और grade D की 1114 post है ठीक है दोस्तों इसमें आपके पास जो है कम से कम 12 प्लास आप पास होनी चाहिए ठीक है और आपके पास जो Stenograper grade D की transcription होनी चाहिए English में कम से कम 50 minutes और हिंदी में 65 minutes ठीक है ये group D के लिए बताया मैंने और Stenograper grade C के लिए English में कम से कम 40 minutes और हिंदी में 55 minutes ठीक है जो ट्रांस्क्रिप्शन होता है उसके लिए मैं बता रहा हूं अब बात करें इसके ऑनलाइन अप्लाइ वगरा की तो इसकी ओफिशियल नॉटिकेशन जो मैंने अपने टेलेग्रम चैनल पर अपलोड कर दिये वहां से आप डाउनलोड करके पढ़ सकते हो इसकी ऑनल जानकरी के लिए बता दूँ मैं अपना टेलेग्रम चैनल का नाम सरकारी ड्री में वहां से आप हर सरकारी नॉकरी की जो कोई भी ऑनलाइन ओफिशल नॉटिकेशन होती वही वह अपलोड कर दिता हूं वहां से डाउनलोड करके आपको इसली से मिल जाती है ठीक है और इसक जो गर इस भरतिस रेलेटेट आकर आपके कोई क्वेशन है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हो इंस्टाग्राम आईडी भी सरकारी ड्री में वह आपे फॉलो करिए आप मैसेज करिए मैं आपको 100% रिपलाई दूँगा जो भी आपके क्वेशन है उसके र नेवादा